बिल्कुल सही समय पे बिल्कुल सही वीडियो पे आपने क्लिक किया है। आज हम जानेंगे not showing problem को कैसे Solve करें। थीम की बात कर रहा हूँ तो theme option आप अनेबल कैसे कर सकते हो आज हम जानेंगे। आप किसी भी चैट के ऊपर क्लिक कर देते हो, एग्जांपल मैं क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे कोई भी थीम चेंज करने वाला ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो क्लियरली। चलिए बैक आकर मैं अपनी दूसरी आईडी को यहाँ पे स्विच कर देता हूँ। स्विच करने के बाद यहाँ पे मैं चार्ट के सेक्शन में जाता हूँ, ओपन करता हूँ तो यहाँ पे मुझे थीम का ऑप्शन शो हो रहा है, आप देख सकते हो। मेरी दूसरी आईडी पे मुझे थीम का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पे क्लिक करने के बाद बड़े आसान से अपने थीम को मैं चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे सब थीम भी आ चुके हैं, बड़े आसान से क्लिक करके यहाँ पे थीम भी चेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप सब कुछ देख सकते हो ध्यान से। तो एक्चुअली ये कैसे हुआ, पहले आईडी पे यहाँ पे शो नहीं हो रहा है एंड सेकंड आईडी पे यहाँ पे थीम का ऑप्शन मतलब थीम चेंज करने वाला ऑप्शन शो हो रहा है। ये कैसे हुआ एंड कैसे अनेबल कर सकते हो आपके थीम के ऑप्शन को आप instagram के ऊपर, आज हम यहाँ पे इस वीडियो में जानने वाले। वीडियो को एंड तक देखिए एंड एक सही जानकारी जानने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस वीडियो पे 50 लाइक का ही छोटा सा टारगेट रख देता हूँ, इस टारगेट को कंप्लीट कर सकते हो। लाइक से मोटिवेशन मिलता है, मोटिव मिलता है वीडियो बनाने का, तो ज़रूर लाइक करें। चलिए without any waste of time let's start the video. चलिए तो बिल्कुल सिंपल सॉल्यूशन है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको क्या करना है, instagram को ओपन करना है। अब जैसे instagram ओपन करेंगे, जिस आईडी पे यहाँ पे थीम का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है उस आईडी को ओपन करें। एग्जांपल यहाँ पे इस आईडी पे यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, मैंने ओपन कर दिया। अब ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ईजिली अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है एंड प्रोफाइल पे ऊपर क्लिक करने के बाद साइड के थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप सेटिंग को ओपन कर देते हो, ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ऐड के नीचे अकाउंट का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे friends switch to professional account का आपको ऑप्शन दिखाई देगा। आप देख सकते हो नीचे से सेकंड नंबर का ऑप्शन है फ्रेंड्स, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे वन टू थ्री फोर बार यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना है। उसके बाद यहाँ पे जो कैटेगरी आप सिलेक्ट करना चाहते हो वो सिलेक्ट करिए। तो आपको दिखाने के लिए एग्जांपल कोई भी एक कैटेगरी में यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ। एग्जांपल एडिटर पे मैं टिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप ऑन ऑफ कर सकते हो डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल ऑप्शन को। उसके बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे थर्टी सेकंड तक आपको वेट करना है, उसके अंदर यहाँ पे आपको अगली प्रोसेस आ जाएगी। यहाँ पे टू ऑप्शन आते हैं, बिजनेस एंड क्रिएटर फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अभी आपको क्या करना है फ्रेंड्स, क्रिएटर के ऑप्शन पे टिक करना है। अब बिजनेस के ऑप्शन पे भी टिक कर सकते हो, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मैं क्रिएटर के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक कर देते हो, क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन आएगी। यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक करना है एंड स्किप करना है सब कुछ। अब यहाँ पे सिंपली फ्रेंड्स आपको अपने चार्ट के सेक्शन को ओपन करना है। मैं ओपन कर देता हूँ। तो किसी भी एक चैट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कॉर्नर में ऑप्शन आ रहा है, जिस पे आप क्लिक करके बड़े आसान से अपने थीम को चेंज कर सकते हो। तो मैं आपको चेंज करके भी दिखाता हूँ थीम चेंज होती है या नहीं होती है। तो थीम की इस ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कई सारे थीम आ गई। एक सिलेक्ट कर दी, सिलेक्ट करने के बाद बैक आ चुका हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे थीम मेरी चेंज हो रही है।
एंड बड़े आसान से इस तरह से बैक टू बैक आप थीम को चेंज कर सकते हो। सो इस तरह से आप बड़े आसान से theme option not showing problem को सॉल्व कर सकते हो, अनेबल कर सकते हो। वीडियो की जानकारी आपको सच में पसंद आए वीडियो के नीचे कमेंट करिए, प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं वीडियो के नीचे कमेंट करिए। एंड और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो भी वीडियो के नीचे कमेंट करिए। वीडियो को लाइक करिए, एक सही जानकारी के लिए लाइक इंपॉर्टेंट है, फिफ्टी लाइक का ही छोटा टारगेट है, इस टारगेट को आप कंप्लीट कर सकते हो। हमारे चैनल पे क्लिक करके नए पुराने वीडियो देखिए, instagram टिप्स एंड ट्रिक्स की प्लेलिस्ट भी देख सकते हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग वहाँ पे वीडियो आपको दिख जाएंगे। तो ऑलरेडी हमने कई सारे प्रॉब्लम के ऊपर काम किया है, तो इस कंडीशन में आप यूट्यूब में डायरेक्टली प्रॉब्लम का नाम डाल के हमारे चैनल का नाम डाल सकते हो, स्पेशली instagram, तो वहाँ पे बड़े आसानी से हमारे वीडियो आपको दिख जाएंगे। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम। दिल से शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। Thanks.